दोस्तों आज की इस वीडियो में हम WWE के ऐसे Wrestlers के बारे में जानने वाले हैं जिनकी वक्त से पहले ही मौत हो गई और किसी को कुछ ना बताकर ये रेसलर हमेशा के लिए हमको अलविदा कह गए और आज भी ये WWE के फैंस के दिलों में जिंदा है और इनमें से ज्यादातर रेसलर की मौत सिर्फ हार्ट अटैक से हुई है। वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है तो वीडियो की जानकारी के लिए वीडियो का अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों उमागा WWE के एक number one best legend superstar, इनको समोअन बुलडोजर भी कहा जाता था, जिन्होंने 2006 में WWE में डेब्यू कर कर हर एक रेसलर की हड्डियां पसलियां एक कर डाली।
तो दोस्तों चार दिसंबर 2009 को उमागा की पत्नी ने उमागा को बेहोश पाया
और तुरंत उन्होंने एम्बुलेंस बुलाई और हॉस्पिटल में जाने के बाद डॉक्टर ने उनको मृत घोषित किया।
और डॉक्टरों ने उमागा के मरने के पीछे का ये कारण बताया था कि उमागा को हार्ट अटैक आया था और मात्र 36 साल की उम्र में ही उमागा ने इस दुनिया को अलविदा कहा।
तो दोस्तों चाइना WWE की काफी खतरनाक फीमेल रेसलर थी और एटीट्यूड एरा के WWE के फैन इनको भूल ही नहीं पाएंगे, क्योंकि चाइना ऐसी रेसलर थी जिन्होंने दो बार इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप जीती थी और इन्होंने अपने WWE के करियर में ट्रिपल एच, कर्ट एंगल इन जैसे लेजेंड सुपरस्टार को हराया था।
और 20 अप्रैल 2016 को चाइना उनके घर में मरी हुई पाई
और इनके मरने के पीछे एक कारण बताते हैं कि शराब और पेन किलर का ओवरडोज। दोस्तों एडी गरेरो, तो दोस्तों इन्होंने अलग ही रेसलिंग स्किल WWE में लाई और एडी गरेरो उनके चीटिंग के लिए काफी फेमस सुपरस्टार थे और एडी गरेरो के कारनामे WWE के फैंस के दिलों में अभी भी जिंदा है। तेरह नवंबर 2005 को एडी गरेरो उनके होटल के कमरे में बेहोश पाए और इनके मरने के पीछे का कारण हार्ट फेलियर बताया जाता है।
तो
दोस्तों क्रिस बेनोइट, तो दोस्तों क्रिस बेनोइट WWE के नंबर वन रेसलर थे। इन्होंने दोस्तों अपने WWE के करियर में सब कुछ जीता था जो कि एक WWE के सुपरस्टार को अपने करियर में जीतना चाहिए। और 2007 में क्रिस बेनोइट ने उनके वाइफ और बच्चे को मार डालकर खुद फांसी ली और इसी कारण से अभी भी WWE में क्रिस बेनोइट का नाम नहीं लिया जाता और कभी भी उनकी टेक्निकल रेसलिंग की कभी क्लिप भी WWE में नहीं दिखाई जाती। और क्रिस बेनोइट उस समय 40 साल के ही थे। तो दोस्तों लुक हार्पर, लुक हार्पर भी WWE के एक नंबर वन रेसलर थे जो कि व्हाइट फैमिली के मेंबर रह चुके हैं, जो कि WWE में इंटरकॉन्टिनेंटल और टैग टीम चैंपियन भी रह चुके थे। और 26 दिसंबर 2020 को लंग प्रॉब्लम के कारण लुक हार्पर इस दुनिया से चल बसे। तो दोस्तों ब्रे वाइट WWE के सबसे खतरनाक लेजेंडरी महान सुपरस्टार थे और मुझे पर्सनली अभी भी शूट करते समय ये नहीं लग रहा कि ब्रे वाइट अब इस दुनिया में नहीं है। और इनका फीन ब्रे वाइट वाला कैरेक्टर सबसे ज्यादा पॉपुलर कैरेक्टर। और ब्रे ने WWE में दो बार यूनिवर्सल चैंपियनशिप, एक बार WWE चैंपियनशिप और दोनों ब्रांड की टैग टीम चैंपियनशिप भी जीती थी। और 24 अगस्त 2023 को ब्रे वाइट उनके घर में मौत पाए और हमने ब्रे वाइट को सोते समय हार्ट अटैक आया था। और दोस्तों आपको एक बात बता देता हूँ कि हमने ब्रे वाइट की WWE में कौन सा भी बंदा जगह नहीं ले सकता और फींड का कैरेक्टर कौन सा भी बंदा रिप्लेस नहीं कर सकता। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है इसके बारे में मुझे कमेंट करके जरूर बताना।
और इन लेजेंडरी सुपरस्टार के बारे में आपको क्या लगता है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। इनके बारे में दो शब्द जरूर कमेंट बॉक्स में लिखना और इनको श्रद्धांजलि देने के लिए आज सारे लोग कमेंट बॉक्स में रेस्ट इन पीस जरूर लिखना।